हेलो गाइज, आपका एक बार फिर से स्वागत है। और यार 2022-23 का आपका बजट घोषित हो गया है और यार बजट को लेके काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थी और यार इस बार है कृषि का बजट भी अलग से ही घोषित हुआ है, तो इसको लेके एग्रीकल्चर के जो स्टूडेंट थे उनको बहुत ज़्यादा उम्मीद थी कि यार हमारे लिए वैकेंसी की इसमें घोषणा हो सकती है। जैसा कि 2021 में यार पहले ही बजट में घोषणा हो गई थी कि कृषि विभाग में कौन कौन सी वैकेंसी इस बार आने वाली है, कौन कौन से पद पे आएगी। लेकिन इस बार है जो 2022 का आपका बजट आया है उसमें ऐसा कुछ स्पष्ट नहीं है कि कृषि विभाग में कौन सी वैकेंसी आएगी या दूसरे विभाग में कौन सी वैकेंसी आएगी। इन्होंने रीट का एक स्पष्ट किया है कि रीट की वैकेंसी इतने पदों पर निकालेंगे और कोई वैकेंसी का इन्होंने स्पष्ट नहीं किया। इन्होंने देखिए बजट में बताया है कि हम आगामी दिनों में एक लाख पदों पे वैकेंसी निकालने वाले हैं। ये देख लीजिए आप, 48 नंबर का पॉइंट है, इसमें बताया है कि एक लाख पदों पे हम वैकेंसी निकालेंगे आगामी दिनों में। अब यार एग्रीकल्चर के जो स्टूडेंट थे उनको उम्मीद थी कि यार हमारे सुपरवाइजर है उसकी वैकेंसी की इसमें घोषणा हो सकती है, लेकिन यार ऐसा कुछ स्पष्ट नहीं हुआ है कि आपकी सुपरवाइजर की वैकेंसी है वो कब आएगी, कितने पदों पर आएगी। इसमें देखिए केवल इतना कहा गया है कि एक लाख पदों पर आपकी घोषणा होगी, जो कि यार अलग से जो कृषि बजट है उसमें नहीं है। ये कृषि बजट में ऐसा नहीं है कि एक लाख पदों पे घोषणा होगी, ये जो ओवरऑल जो आपका टोटल बजट है उसमें ऐसा उन्होंने कहा है कि एक लाख पदों पर आगामी दिनों में वो वैकेंसी निकालेंगे। अब यार इसमें हो सकता है आपकी कृषि विभाग की भी कुछ पोस्ट हो, कृषि विभाग के भी कुछ पद हो, तो ये हो सकता है। बाकी यार इसमें कुछ ऐसा स्पष्ट नहीं किए हैं। हालांकि यार बजट से पहले है राजस्थान कृषि छात्र संघ है, उन्होंने भी मांग उठाई थी और गवर्नमेंट को बताया था, अवगत कराया था कि कृषि विभाग में कितने पद खाली है, कौन कौन से पोस्ट आप वैकेंसी निकाल सकते हैं। तो यार ऐसा कुछ स्पष्ट तो कहा नहीं है। अब एग्रीकल्चर स्टूडेंट को उम्मीद तो थी, लेकिन यार ऐसा है हुआ नहीं है। हालांकि देखिए जो कृषि बजट आया है उसमें बात करें तो यार देखिए जो आपके एग्रीकल्चर के कॉलेज खोले जाएंगे यार, 18 कॉलेज खोले जाएंगे अपने राजस्थान में। ये देखिए यहाँ पे जगह भी दे रखी है कहाँ कहाँ खुलेंगे, जैसे कि मुंडावर अलवर में खुलेगा आपके, केकड़ी अजमेर में खुलेगा, बाड़मेर में खुलेगा, पोखरण जैसलमेर में खुलेगा, और ये देखिए चिड़ावा झुंझुनू में खुलेगा, ओसिया जोधपुर में खुलेगा। ये जगह दे रखी है यार, महुआ दौसा में खुलेगा, इसके अलावा करौली में खुलेगा, टोडाभीम टोडाभीम में, प्रतापगढ़ में खुलेगा, उदयपुर में खुलेगा। तो यार 18 आपके एग्रीकल्चर के कॉलेज खोले जाएंगे न्यू। तो ये देख लीजिए यार, ये एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए अच्छी न्यूज़ है यार, जो कि जेट का एग्जाम देंगे तो यार उनमें है जेट में आपके गवर्नमेंट कॉलेज है उनमें सीटें आपकी बढ़ जाएगी यार। 18 कॉलेज खुल रहे हैं तो आप देख लीजिए यार कितनी सीटें आपकी बढ़ेगी। इसके अलावा देखिए देवली उनियारा टोंक में कृषि विज्ञान केंद्र खोला जाएगा, नाथद्वारा राजसमंद में पशुपालन प्रशिक्षण संस्थान खोला जाएगा। इसके अलावा यार और भी कुछ है, काफ़ी सारी जो घोषणाएं हुई है, काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें भी है, जैसे कि आपके कोई भी आप ये ग्रीन हाउस लगाते हो, नेट लगाते हो तो इन पे आपको काफ़ी अच्छी सब्सिडी मिलेगी। कई सारी है यार, जैसे कि ये देख लीजिए राजसमंद जिले में 30 करोड़ की लागत है, उससे देखिए मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट की स्थापना की जाएगी। तो यार ये आप पूरा एग्रीकल्चर का बजट है, ये आप देख लीजिएगा, ये ये मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। इसमें कई सारी चीज़ें हैं कृषि से संबंधित, हालांकि जो वैकेंसीज है उनसे संबंधित ऐसा इसमें कोई स्पष्ट नहीं है कि कब वैकेंसी निकलेगी, कितने पदों पे निकलेगी और कौन सी पदों पे वैकेंसी आएगी, कब आएगी, ऐसा इसमें कुछ स्पष्ट नहीं कहा है। हालांकि जो पूरा बजट है ओवरऑल उसमें ही कहा है कि एक लाख पदों पे वैकेंसी निकलेगी आगामी दिनों पे। अब देखने वाली बात होगी कि यार कृषि विभाग में कितने पदों पे होती है, कौन से पद पे वैकेंसी निकलती है। उम्मीद है यार आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। बाकी आप इस बजट को आप डिटेल से पढ़ लेना, मैं प्रोवाइड करवा दूंगा टेलीग्राम से। इतना ही आज की वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।